नमस्कार साथियों, आज सामुदायिक स्वास्थ्य प्रशिक्षण कार्यक्रम में स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर देवेश चंद मिश्रा, जो डायरेक्टर हैं गोपाल हॉस्पिटल पटना से। मैं डॉक्टर साहब का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार नमस्कार।
नमस्कार। और डॉक्टर साहब के साथ आप चर्चा होगी विषय दो, मातृत्व एवं बाल स्वास्थ्य की देखभाल। इस विषय के अंतर्गत हम स्पेशली जो चर्चा करेंगे वो स्तनपान को लेकर करेंगे, जो कि एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। और स्तनपान को लेकर के बहुत सारी कुरीतियाँ, कुछ रिवाज, कुछ रीति इस तरह की हैं और किस तरह से बच्चे को उस महत्वपूर्ण स्तनपान से रोक दिया जाता है और किस तरह से ये हम सब सभी बच्चों के लिए लाभकारी है, जो शिशु होते हैं उनके लिए, तो इस पर हमारी चर्चा होगी। साथ में ब्रीच से संबंधित बहुत सारी समस्याएँ हो जाती हैं माता बहनों में, तो उसको लेकर के भी कुछ डॉक्टर साहब के साथ में चर्चा होगी, जो बहुत महत्वपूर्ण चर्चा है हमारी। तो आप जानते हैं कि सामुदायिक स्वास्थ्य प्रशिक्षण कार्यक्रम में विषय दो में जो मुख्य रूप से आपके टॉपिक हैं वो गर्भावस्था में महिला की देखभाल, प्रसवकालीन तथा प्रसवोत्तर अवधि के दौरान महिला की देखरेख, स्तनपान, राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रम, परिवार कल्याण कार्यक्रम, योग और व्यायाम, स्वास्थ्य कार्यकर्ता के दायित्व, ये कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक्स इसमें हैं। इसमें से सबसे पहले हम बात करते हैं स्तनपान की। इससे पहले जो दो टॉपिक हैं उसमें गर्भावस्था से संबंधित हम पहले बातचीत कर चुके हैं और आपको बताया है कि किस तरह से गर्भावस्था में महिला की देखरेख करनी चाहिए और प्रसवकालीन के दौरान और प्रसवोत्तर अवधि के दौरान भी महिला की देखरेख किस प्रकार होनी चाहिए, जो कि वास्तव में बहुत महत्वपूर्ण है। और स्वास्थ्य कार्यकर्ता संबंधित जो स्वास्थ्यकर्मी हैं उन सभी के लिए ये वास्तव में बहुत महत्वपूर्ण है। यहाँ जो टॉपिक है स्तनपान, ये भी अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है। तो सबसे पहले हम स्तनपान के बारे में जो परिचय है उसके बारे में जानना चाहेंगे। डॉक्टर साहब, स्तनपान के बारे में अपनी तरफ से आप क्या बताना चाहेंगे?
देखिए, स्तनपान हमारे समाज के लिए सबको जानना बड़ा ज़रूरी है। वो इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि बहुत से डिफेक्टिव मेथड्स हैं जो हमारे समाज में व्याप्त हैं।
जो दूर होना चाहिए। जानकारी के अभाव में ऐसा होता है। इसके अलावा कुछ बहुत सी भ्रांतियाँ हैं जो अभी भी हमारे समाज में व्याप्त है, उन भ्रांतियों को भी दूर होना चाहिए और जो सही तरीके हैं वो भी जानना चाहिए। उन गलतियों के क्या-क्या दुष्परिणाम होते हैं इसके बारे में भी आम लोगों तक ये जानकारी पहुंचनी चाहिए। लेकिन आम लोगों तक पहुंचाने का कार्य केवल चैनल से तो हम लोग नहीं कर सकते, लेकिन हमारे स्वास्थ्य कार्यकर्ता जो इस दिशा में कार्य कर रहे हैं और दूसरे स्वास्थ्यकर्मी भी हैं, ये लोग इस बात को जन-जन तक पहुंचा सकते हैं और पहुंचाने में मदद कर सकते हैं। तो हमें इस बारे में जानना चाहिए। तो सबसे पहले हम लोग कुछ उन भ्रांतियों के बारे में हल्की चर्चा करते हैं जो हमारे समाज में व्याप्त है। तो पहली बात तो ये है कि गांव में प्रचलित है, अभी भी गांव में प्रचलित है कि माँ का पहला दूध जो गाढ़ा जैसा दूध होता है उसे निकाल कर फेंक देना चाहिए, वो ख़राब होता है, उससे शरीर बच्चे को नुकसान पहुंचता है। ये बिल्कुल ही गलत और मिथ्या भ्रांति है ये, इसे हम लोगों को समझ लेना बड़ा ज़रूरी है। वह पहला दूध जिसे गांव में कहीं खीर, कहीं कुछ, कहीं कुछ नाम दिया गया है, तो वो बच्चे के लिए बहुत पौष्टिक होता है। उसमें से बहुत से ऐसे सबस्टांस होते हैं जो बच्चे के शरीर में इम्यूनिटी डेवलप करते हैं, रोग प्रतिरोधक क्षमता विकसित करते हैं। तो इसलिए पहला दूध तो ज़रूर ही बच्चे को देना चाहिए, उसे निकाल के फेंकने के बजाय पहला दूध ज़रूर देना चाहिए। उसे अंग्रेजी में कोलेस्ट्रम भी कहते हैं। तो कोलेस्ट्रम बहुत उपयोगी है बच्चे के लिए, बहुत बहुत उपयोगी है। इस बात को आप हमारे स्वास्थ्यकर्ता भी दिमाग में बैठा लें और इसे गांव तक के लोगों तक भी पहुंचाने का प्रयास करें।
यानी कि जिन लोगों को ये जानकारी नहीं है और ख़ास तौर से उसको गलत रीति रिवाजों के साथ में एक ये कहा जाता है कि नहीं, स्तनपान जो है तुरंत नहीं कराना चाहिए, तो डॉक्टर साहब ये बिल्कुल स्पष्ट रूप से कह रहे हैं कि वो जो है बहुत ही महत्वपूर्ण और उसमें कोलेस्ट्रम पाया जाता है जो कि पौष्टिक है बहुत ज़्यादा उस शिशु के लिए, जो कि उसके लिए बहुत सारी चीज़ों में मदद करता है। यहाँ तक कि उसकी जो इम्यूनिटी डेवलप होती है वो भी उसके लिए जिम्मेदार है। जी डॉक्टर साहब।
और दूसरी भ्रांति के बारे में बताते हैं।
जी।
दूसरी भ्रांति ये है कि कुछ लोग स्तन की सफाई नहीं करते और बच्चे को दूध पिलाते हैं, वो गंदगी लगा रह जाता है, उसे साफ़ सुथरा रखना चाहिए। और कुछ लोग अति साफ़ सुथरा रखने में रहते हैं, वो बार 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 स्तनों में साबुन लगाते हैं, जिस साबुन के द्वारा क्रैक्ड निपल्स हो जाते हैं, वो फट जाते हैं, वहाँ इन्फेक्शन आ जाता है और वो परेशानी करता है। उसे सिंपल धो लेना है, रोज़ एक बार नहाते समय जैसे साबुन लगाते हैं वैसे साबुन लगाना है और बार बार धो लेना ज़रूरी है, लेकिन बार बार साबुन लगाना भी उचित नहीं है, उससे कई बीमारियां होती हैं। तो साफ़ सुथरा रखना ये भ्रांति को दूर कर लेना चाहिए। अति साफ़ सुथरा रखना भी आवश्यक नहीं है और बिना साफ़ सुथरा रखे भी नहीं रखना चाहिए, नहीं तो कई तरह की बीमारियाँ वहाँ पे हो जाती है, खास करके निपल्स में इन्फेक्शन हो जाते हैं। तीसरी मिथ्या धारणा है जो गांव में कुछ लोगों के पास है, कुछ लोगों में नहीं है, वो ये है कामकाजी महिलाएं जो होती हैं वो बच्चे को बोतल का दूध पिलाना पसंद करती हैं और गांव में जो कम पढ़ी लिखी महिलाएं हैं वो लोग सोचती हैं कि बोतल का दूध वो ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इस पर सरकार ने विचार करके बिल्कुल स्पष्ट कर दिया है कि डब्बा वाले दूध पर लिख देते हैं, लिखना कंपलसरी है कि माँ का दूध शिशु के लिए सर्वोत्तम आहार है। इस बात को आप हर जनता, हर माँ के दिमाग में बैठाइए कि बच्चे के लिए माँ के दूध से अच्छा कोई दूसरा दूध नहीं हो सकता, क्योंकि माँ का दूध उस बच्चे के लिए जो सर्वोत्तम आहार है वही तैयार होता है जो उस बच्चे के लिए ज़रूरी है। तीसरी बात कि कामकाजी महिलाएं बोतल से दूध पिलाना आसान रहता है, बाहर जाना है, ये नुकसानदेह है, बच्चे के विकास के लिए बहुत गड़बड़ है। कई तरह की के मनोरोग, कई तरह की कुंठाएँ बच्चे के मस्तिष्क में आ जाती है। याद रखना वाली बात यह है कि स्तनपान केवल दूध पिलाने की प्रक्रिया नहीं है, ये माँ और शिशु के बीच में एक अंतरंग संबंध बनाने की भी प्रक्रिया है। पिलाने का एक खास तरीका है, उस तरीके से अगर हम बच्चे को दूध पिलाते हैं तो माँ और बीच बच्चे के बीच में, शिशु के बीच में एक तादाद में बनता है जो जीवन पर्यंत काम देता है। जो का महिलाएं अपने बच्चों को दूध नहीं पिलाती हैं, आप देखेंगे कि बड़ा होने के बाद माँ और शिशु के बीच का जो एक अंतरंग संबंध है वो बड़ा कमज़ोर सा हो जाता है और वो कमज़ोर संबंध टूटते परिवार और कई तरह की चीज़ों का भी जन्म देता है। इसलिए यह केवल बच्चे के स्वास्थ्य के लिए ही नहीं, उसके मानसिक स्वास्थ्य, उसके स्पिरिचुअल हेल्थ के लिए भी बड़ा ज़रूरी होता है। दूसरी और भ्रांति है, अभी हम अपना अनुभव आपको बताते हैं कि बहुत से डब्बा वाले दूध के बारे में जो भ्रांति है वही बताते हैं। गांव में महिलाएं सोचती है कि डब्बा का दूध बड़ा पौष्टिक होता है और गरीब होती हैं तो वो क्या करते हैं कि पतला पानी में डब्बा वाले दूध को पतला दूध बना के पिलाती हैं, सोचती हैं बड़ा पौष्टिक होगा, बच्चा कुपोषण का शिकार हो जाता है। जो धनी परिवार हैं वो लोग बच्चे को जो ज़्यादा मानते हैं वो डब्बा का दूध लाते हैं ख़रीद के और उसको इतना ज़्यादा गाढ़ा घोल करके देते हैं कि वो भी बच्चा पचा नहीं पाता, वो लूज मोशन और अपच के शिकार हो जाता है, वो भी कुपोषण का शिकार होता है। तो स्तनपान इस चीज़ को पूरी तरह से बैलेंस करके रखता है। माँ का दूध कितने सही अनुपात में वो जाए, ये पूरी तरह से बैलेंस्ड रहता है।
आप इस चैप्टर में देखेंगे एक पूरा कॉलम ही बना हुआ है, जिस कॉलम में बताया हुआ है कि शिशु का माँ का शिशु के लिए माँ का दूध और डब्बे के दूध में क्या अंतर है। पूरे कॉलम को आप उसमें देख सकते हैं, जिसमें इस बात को बताया हुआ है कि क्या-क्या गड़बड़ी रहता है उसमें। माँ के दूध में लैक्टोफेरिन रहता है, जो बच्चे के भीतर बैक्टीरिया को मारने में मदद करता है, बच्चे के भीतर इन्फेक्शन कम लगता है। जो बच्चा माँ के साथ दूध पी, माँ का दूध पीता है वे लोग ज़्यादा स्वस्थ होते हैं, डब्बा वाले लोग कम अस्वस्थ ये होते हैं। उस पूरे सारिणी को आप पढ़ लेंगे, पूरे टेबल को आप देख लेंगे तो आपको पता चल जाएगा। परीक्षा के दृष्टिकोण से भी वो पूछा जा सकता है कि बताइए डब्बा के दूध में, डब्बा का दूध बोतल से दूध पिलाते हैं उसमें क्या-क्या गड़बड़ियाँ हो सकती है, माँ के दूध में क्या-क्या बैलेंसिंग रहता है, क्या-क्या गुण है, क्या-क्या फ़ायदे हैं। ये सवाल प्रश्न में भी पूछे जा सकते हैं, आपके टेबल में है, आप उसको एक बार ज़रूर पढ़ लेंगे।
बिल्कुल डॉक्टर साहब, प्रश्न संख्या यदि इस बुक में थर्टी सिक्स आप देखें, छत्तीस नंबर पर, तो ये आपको स्तनपान के लाभ और बोतल के दूध के जो खतरे हैं उसके बारे में आप निश्चित रूप से वो देख सकते हैं कि कितना महत्वपूर्ण है स्तनपान और बोतल वाला जो दूध है वो कितना हानिकारक है। तो डॉक्टर साहब ने जैसा बताया कि बुक में आप देख सकते हैं, परीक्षा की दृष्टि से भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न इसमें बन जाता है और ये जानना भी बहुत ज़रूरी भी है। तो ये आपके लिए निश्चित रूप से समझना चाहिए और जो समाज में जहां आप कार्य कर रहे हैं वो समाज में इस भ्रांति को, जो भी इस तरह की भ्रांति है उसको दूर करना आपका कर्तव्य भी बनता है। जी डॉक्टर साहब।
और, और भी बताते हैं जो भ्रांतियां हैं उसके बारे में बताते हैं। जैसे बच्चे को दूध किन स्थितियों में नहीं पिलाना है, किन स्थितियों में पिलाना है, इस बात की सही सही जानकारी होना भी बहुत ज़रूरी है। बहुत से लोग होते हैं, जैसे माँ को मिर्गी की बीमारी है, एपिलेप्सी की बीमारी है, तो लोग नहीं पिलाते हैं दूध कि दूध अगर पिलाएंगे तो बच्चे को ही मिर्गी की बीमारी हो जाएगी। ये बिल्कुल मिथ्या धारणा है। मिर्गी वाले माँ को अपने बच्चे को दूध पिलाना चाहिए, उससे किसी तरह की कोई बीमारी उसके भीतर ट्रांसफ़र नहीं होता है। पीलिया का मरीज है, मरीज माँ को जॉन्डिस हो गया, ऐसी स्थिति में बच्चे को दूध पिलाएं या न पिलाएं, तो जानकारी के लिए आपको बता दें, बच्चे को दूध ज़रूर पिलाएं, माँ और बच्चे के भीतर पीलिया को देखते रहें। ऐसा होता नहीं है, लेकिन माँ के दूसरे कारणों से ये हो, उसका निगरानी करते हुए बच्चे को दूध पिलाना बंद नहीं करना है।
निगरानी करना आवश्यक है।
इसके अलावा जब गर्भ निरोधक गोलियाँ लेते हैं तो बच्चे के ऊपर दूध पिलाने का कोई असर पड़ता है कि नहीं, ये बात की जानकारी होनी चाहिए हम लोगों को। तो देखिए, बच्चे के ऊपर असर तो नहीं होता है, माँ दूध पिलाए, लेकिन दूध के प्रोडक्शन पर असर पड़ जाता है। माँ अगर गर्भ निरोधक गोलियाँ लेती हैं तो दूध बनना कम हो जाता है और जितना बच्चे को चाहिए वो नहीं होता है। इसलिए छः महीने तक गर्भ निरोधक गोलियों के बजाय दूसरी दूसरी कंट्रासेप्शन के दूसरे मेथड्स इस्तेमाल करने चाहिए। इसके अलावा हल्का फुल्का बुखार अगर माँ को है तो भी, जैसे सर्दी वगैरह हो गया हल्का फुल्का, तो दूध पिलाना बंद नहीं करना चाहिए। नहीं, दिमाग में लोगों के बैठा हुआ है गाँव में कि अगर हल्का बुखार है, अगर हम पिलाएंगे तो बच्चे को ही बुखार हो जाएगा, ऐसी बात नहीं है। लेकिन अगर तेज़ बुखार, तीव्र बुखार अगर है, माँ बहुत परेशान है बुखार और बीमारी से, वैसी स्थिति में दूध पिलाना हम लोगों को बंद कर सकते हैं। लेकिन जो दूध माँ को बन रहा है उसे गार के निकाल देते हैं, नहीं निकालेंगे, अब तो मशीन भी आ गया है जिससे कि हम लोग ब्रेस्ट पंप से निकाल लेते हैं दूध और ये करते हैं। इसके अलावा मलेरिया है, टीबी की बीमारी है, इस स्थिति में बच्चे को दूध पिलाएं कि न पिलाएं, तो मैं स्पष्ट रूप से कहना चाहूँगा कि टीबी हो या मलेरिया हो, इन सब स्थितियों में माँ अपने बच्चे को निर्भय होकर के दूध पिला सकती हैं, इससे किसी तरह का कोई नुकसान उनको नहीं होता है।
हाँ, बिल्कुल डॉक्टर साहब, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट बात आपने बताई कि किस तरह से किन परिस्थितियों में दूध पिलाना चाहिए और नहीं पिलाना चाहिए, इस पर बड़ा स्पष्टीकरण आपने दिया। और स्वास्थ्य कार्यकर्ता की ये ड्यूटी बनती है कि इन सारी चीज़ों को वो अपने समाज तक, वहाँ लोगों तक पहुँचाए जहाँ उसका कार्य क्षेत्र है। साथ ही ये भी हमें जानना बहुत ज़रूरी है कि जन्म के छः माह के उपरांत शिशु को स्तनपान के साथ साथ कुछ सप्लीमेंट्री आहार भी उसे शुरू कर देना चाहिए। स्टार्टिंग में उसे थोड़ा सा तरल पदार्थ जो है, सूप है सब्जियों का या हल्की दाल का पानी है, मिश्रित और दूध थोड़ा सा है, तो ये सब चीज़ें हम हल्का सप्लीमेंट्री में उसको दे सकते हैं। और धीरे धीरे फिर उसको जो सेमी सॉलिड आहार है, जैसे केले का थोड़ा सा मसला हुआ या आलू को थोड़ा सा मसला हुआ, दलिया हल्का सा, खिचड़ी हम हल्की सी इस तरह की हम दे सकते हैं उसको। ये सब चीज़ें बहुत ही ध्यान रखने की बात है। साथ में डॉक्टर साहब, कई बार जो स्तन से संबंधित जो परेशानियां होने लगती हैं और कई बार इस तरह की जो बड़ी परेशानियां जाती हैं, जैसे ब्रेस्ट कैंसर जैसी बीमारी हो जाती हैं, तो इनके क्या कारण हैं और इनके लिए किस तरह का ध्यान जो है वो रखना चाहिए?
उसके पहले चौहान साहब दो तीन बातें और बताना चाहेंगे कि वो कि स्तन को साफ़ रखने की टेक्निक तो हमने बताया कि साफ़ रखना है, लेकिन अति साफ़ नहीं रखना है और इसके साथ किस कंफर्टेबल पोजीशन में माँ को दूध पिलाना चाहिए।
जी जी। जी।
केवल जैसे माँ अगर दूध पिलाती है तो छाती अगर हम धरवाते हैं, स्तन को धरवाते हैं तो निप्पल वाले हिस्से को केवल नहीं धराना है, बल्कि पूरे छाती को, पूरे ब्रेस्ट को हम लोग बच्चे के संपर्क में लाते हैं और बच्चे के पूरे शरीर को माँ अपने पेट से सटा के रखती है ताकि बच्चा कंफर्टेबल फील कर सके, माँ के शरीर की गर्मी बच्चे के शरीर के भीतर प्रवेश कर सके और बच्चा गर्म रहे, क्योंकि हाइपोथर्मिया के चांसेस शिशु में बहुत ज़्यादा रहता है। बच्चे को ढक करके माँ को दूध पिलाना चाहिए ताकि वह पूरा पूरा स्तन बच्चा अब महसूस करे अपने गाल पे, अपने होठ पे कि हम दूध पी आ रहा है उसमें। दूसरी चीज़ कि साफ़ रखना, फिर एक बार जोड़ देते हैं कि दूध पिलाने के पहले स्तन को पानी से धो लें और तब बच्चे को दूध पिलाएं। दूध पिलाने के बाद भी आप स्तन को धो लें, उस पर हल्का तेल लगा लें, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। नहीं तो क्या होगा, नहीं तो सोर निपुल हो जाता है। सोर निपुल का मतलब हुआ निपुल में घाव हो जाना, जो बच्चे के डिफेक्टिव तरीके से दूध पिलाने के कारण होता है, वो फट जाता है और वहाँ पे घाव हो जाता है। फिर बच्चे को दूध पीने में भी दिक्कत होती है, दूध पिलाने में भी दिक्कत होती है। फिर इंगॉर्जमेंट, जो दूध कम पिलाते हैं, नहीं पिलाते हैं, तो उन लोगों के ये में इंगॉर्जमेंट हो जाता है ब्रेस्ट में, जो आगे चल कर के कई तरह के बुखार, ब्रेस्ट इन्फेक्शन का कारण बनता है। तो इस बात को ध्यान देखना। दूसरा, बच्चे को दूध पिलाने का टाइम भी हम लोगों को तय करना चाहिए कि किस समय दूध पिलाना है। हर थोड़ी थोड़ी देर पे दूध पिलाना है, लेकिन समय से एक घंटे पे, दो घंटे के अंतराल पे, जैसे जैसे शिशु बड़ा होता है ये अंतराल को बड़ा करते जाते हैं, इसकी जानकारी भी माँ को होना चाहिए। इसके अलावा कभी-कभी क्या होता है कि बच्चा सही से दूध नहीं पिया और ठीक से नहीं पिलाया गया टेक्निकल डिफेक्ट के कारण, या अचानक बच्चे को दूध पिलाते हुए अचानक हम लोग हटा देते हैं, तो उसके चलते जो डक्ट है जिससे दूध निकल करके बच्चे तक पहुंचता है वो ब्लॉक हो जाता है। तो ब्लॉक हो जाता है तो बच्चे को दूध नहीं होता, ब्लैक होने के कारण ब्रेस्ट में दूध जमा होने लगता है, फिर वो इन्फेक्शन का एक बड़ा स्रोत हो जाता है। ऐसी स्थिति हो तो उसे गार करके श्रमपूर्वक निकाल देना चाहिए ताकि बच्चे को वह दूध का प्रवाह सतत रूप से जारी हो सके। बच्चा बीमार है, दूध नहीं पी पाया है तो भी दूध को गार करके स्तन को निकाल देना चाहिए दूध, ताकि वहाँ पर वह स्रोत इन्फेक्शन का नहीं बने। इसके अलावा क्रैक निपल्स हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा साबुन से सफाई के कारण होता है, जो हमने पहले चर्चा की है, तो ये क्रैक निपल से बनने से भी बचने का है। और अभी जो आपने चर्चा किया कैंसर, ब्रेस्ट कैंसर का, जो आज के ज़माने का एक बड़ा कारण बन गया है, बहुत से स्त्रियों को हो जाता है।
तो ब्रेस्ट कैंसर के बारे में दो तीन चीज़ें जाननी चाहिए। दूध पिलाने से उसका कोई संबंध नहीं है। अगर जो माताएँ दूध ज़्यादा पिलाती हैं अपने बच्चों को, उनको ब्रेस्ट कैंसर होने के चांसेस बिल्कुल बहुत कम हो जाता है, बहुत कम लोगों को ऐसा होता है। ब्रेस्ट कैंसर के कई दूसरे कारण हैं, कुछ तो आनुवंशिक कारण है, उनकी माँ को हुआ होगा तो हो सकता है ब्रेस्ट कैंसर होने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाएँ। इसके अलावा देखा गया है कि जो माताएँ अपने शिशु को दूध नहीं पिलाती हैं उन लोगों में ब्रेस्ट कैंसर के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो इस बात को ध्यान रखना चाहिए कि माँ अपने शिशु को अपना दूध ज़रूर पिलाए और छः महीने तक सिर्फ और सिर्फ अपने दूध पे रखे। यह बात हर माताएँ जो माता बनने वाली हैं उनको भी, जो माँ बन चुकी हैं उनको भी ये बात हर स्वास्थ्यकर्ता को चाहिए कि उनके दिमाग में बैठा दें। चिकित्सक भी इस काम में सहायता कर सकते हैं अपने स्वास्थ्यकर्ताओं को जानकारी देकर, और जब जो महिला उनके संपर्क में आते हैं, अगर स्वास्थ्यकर्ता को महसूस होता है कि हमारी बात का गांव के लोगों पे असर नहीं पड़ रहा है तो उन्हें चिकित्सक के सानिध्य में लाना चाहिए, उनकी कही गई बातें उन पर ज़्यादा असर डालेंगी। तो ये ब्रेस्ट के बारे में हुआ।
बिल्कुल डॉक्टर साहब, ब्रेस्ट कैंसर जो है एक काफ़ी महत्वपूर्ण, लोगों के लिए तो काफ़ी ज़्यादा समस्या वाला एक ये रोग बन गया है। और जैसा कि आपने बताया कि इसका सीधा संबंध स्तनपान से नहीं है, बल्कि स्तनपान जितना ज़्यादा कराया जाता है उनमें ये समस्या या ये रोग जो है होने की संभावना ख़त्म हो जाती है। ये वाकई यह महत्वपूर्ण है और ये निश्चित रूप से हमारे स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं को और जो माताएं हैं उन सभी को जानना भी चाहिए कि जितना स्तनपान बेहतर तरीके से और एक जो टेक्निक जैसे अभी बताई थी डॉक्टर साहब ने कि किस तरह से स्तनपान कराना चाहिए, वो भी आनी चाहिए। और ये जो ज़िम्मेदारी है मेरे ख्याल से जो परिवार में बड़े जो होते हैं वो उनके माध्यम से इसको जो है सॉर्ट आउट कर लिया जाता है। जो कहना चाहिए सास हो सकती हैं या बड़ी बहन हो सकती हैं, इस तरह से वो बेहतर तरीके से उस टेक्निक को बताती हैं। लेकिन फिर भी यदि आवश्यकता है तो निसंकोच जो है आप अपने स्वास्थ्य कार्यकर्ता, स्वास्थ्य कार्यकर्ती से आप संपर्क कर सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं। और ये
कैंसर की बात हुई तो एक दो बात और जो छूट गया था बताना वो मैं बता दूं।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
वो ये है कि कैंसर, अगर छाती में कैंसर हो गया हो तो बच्चे को दूध नहीं पिलाना चाहिए। दूसरी, कैंसर के कुछ और कारण बताना मैं भूल गया था, वो ये है कि हमारे लाइफ स्टाइल के कारण भी बहुत सारे ब्रेस्ट कैंसर हुआ करते हैं। जैसे जो माताएं सिगरेट स्मोकिंग करती हैं या शराब वगैरह का इस्तेमाल करती हैं या ड्रग एडिक्टेड हैं, उनको प्लस हमारे खान पान की जो गड़बड़ियाँ हैं, हम लोग जो पॉल्यूटेड फूड्स खाते हैं, हम लोग जो पेस्टिसाइड्स और प्रिजर्वेटिव्स के साथ फूड इस्तेमाल करते हैं, ये सब ब्रेस्ट कैंसर बनने में एक सहायक कारक के रूप में आते हैं। जो दो तीन कारक अगर एक साथ मिल जाए तो ब्रेस्ट कैंसर बड़ी जल्दी प्रेसिपिटेट हो जाता है। ऐसा भी नहीं है कि जितने लोग पेस्टिसाइड और ये करते हो सबको ब्रेस्ट कैंसर हो, लेकिन जो ससेप्टेबल हैं उनके भीतर ब्रेस्ट कैंसर होने की संभावना ज़्यादा रहती है। और ध्यान में ये रखें कि ये जितने कारक हैं जो पेस्टिसाइड्स और ये छिड़काव वाले पदार्थ और क्या-क्या जो हम लोग इस्तेमाल करते हैं, तो ये सब न केवल ब्रेस्ट कैंसर बल्कि दूसरे कैंसर के भी जनक हैं। जैसे लंग में हम लोग धूम्रपान करते हैं तो ब्रेस्ट कैंसर तो होता ही होता है, हमारे लंग कैंसर की संभावना बढ़ जाती है। जो लोग धुआं वगैरह के ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, चिमनी वगैरह के पास रहते हैं, उनके पेशाब की थैली में भी कैंसर वगैरह बनने की संभावना बढ़ जाती है। और जंक फूड खाने वाले के आमाशय में तो आमाशय में और साथ साथ बड़ी आंत में कैंसर होने की संभावना बढ़ जाती है। तो इस ये तो पूरी सूची है जो लंबी सूची है। कैंसर तो एक बड़ा टॉपिक है, लेकिन हमारे स्वास्थ्य कार्यकर्ता को बुनियादी जानकारी तो होनी चाहिए ताकि वो आम लोगों तक इन जानकारियों को शेयर कर सकें।
निश्चित रूप से बिल्कुल बहुत ही बेहतर तरीके से डॉक्टर साहब आपने बताया कि कैंसर के कौन कौन से कारण हो सकते हैं। हालाँकि आजकल जो देखा जा रहा है उसकी कैंसर के रोगियों की संख्या में बढ़ोतरी हो रही है और मैं समझता हूँ कि ये जो कारण है वास्तव में हमारी जो लाइफ स्टाइल है इसकी वजह से बदलने से काफ़ी चेंज लोगों के बीच में आया है। और लोग चूँकि प्रिजर्वेटिव्स और दूसरे जो कीटनाशक हैं किसी न किसी माध्यम से वो अपने खान पान में ले रहे हैं, वो भी एक बहुत बड़ा कारण है। और जो जंक फूड और दूसरे इस तरह के फूड हैं वो भी ले रहे हैं लोग। सब्जियां जो हैं आजकल इस तरह की आ रही हैं जैसे कि उनमें ऊपर से स्प्रे कर दिया, तो किस तरह से सब्जियां वो एकदम वॉश करके उनको ठीक से गर्म पानी से वॉश करके उनका इस्तेमाल किया जाए, तो इन चीज़ों से काफ़ी मदद मिलती है ऐसी चीज़ों को रोकने के लिए। तो
इन सबों में दो बात, इसको पूरे दो कैटेगरी में हम लोग बांट सकते हैं।
जी।
एक वैसे कारक जो कारक हमारे हाथ में है जिसको दूर कर सकते हैं, जैसे जंक फूड नहीं खा सकते, सिगरेट छोड़ सकते हैं, शराब छोड़ सकते हैं, ये सारी चीज़ों को हम लोग धीरे धीरे अपने लेवल से कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन बहुत सारे ऐसे कारक हैं जो आम आदमी के बस में नहीं है उसको कंट्रोल करना। जैसे हमारा वायु प्रदूषण, वायु प्रदूषण हमारे लेवल पर दिल्ली में बहुत बढ़ गया है, पटना में बहुत बढ़ गया है।
जी।
उसे कोई आम आदमी कैसे दूर कर सकता है? उसे तो सरकार और बड़ी संस्थाएँ मिल करके उस पर जब तक नहीं करेंगे तब तक तब तक आम आदमी उसको झेलने के लिए मजबूर हो जाता है।
सबके संयुक्त संयुक्त सबके संयुक्त प्रयास से जो है इसको मतलब बिल्कुल बिल्कुल।
तो सरकार को भी इस दिशा में प्रयास करने चाहिए और आम आदमी को उसमें सहयोग करना चाहिए।
तो साथियों ये हमारा स्तनपान और ख़ासतौर से स्तन से संबंधित कैंसर, इसकी जानकारी डॉक्टर साहब डॉक्टर देवेश चंद्र मिश्रा जी ने आपको बहुत ही बेहतर तरीके से दी। मुझे उम्मीद है आप लोगों को पसंद आई होगी और आप निश्चित रूप से अपने प्रशिक्षण से संबंधित ये जो कार्यक्रम है हमारा, इसमें इसका भरपूर इस्तेमाल कर सकते हैं और अपना जो आपकी परीक्षा है उसके माध्यम से आप तैयारी भी कर सकते हैं परीक्षा की। तो मैं डॉक्टर देवेश चंद्र मिश्रा जी का बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ कि वो हमारे साथ आए और स्टूडियो में आपको ये बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी उन्होंने दी। डॉक्टर साहब का बहुत बहुत धन्यवाद। और साथ ही मैं आपको एक बार फिर यही कहूँगा कि चूँकि आप हमारे इस कार्यक्रम में जुड़े रहे हैं हमारे साथ में और समय समय पर आकर के ये आप महत्वपूर्ण जानकारी हमारे स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं को बीच बीच में देते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। नमस्कार। जय हिंद।
नमस्कार, मुझे भी आपके स्टूडियो में आप लोगों के बीच आकर और ख़ास करके अपने स्वास्थ्य प्रशिक्षु स्वास्थ्यकर्ताओं, कार्यकर्ताओं के साथ बात करते हुए बहुत अच्छा लगता है, इसलिए मुझे भी बार बार आना अच्छा लगता है आपके बीच।
जय। नमस्कार। जय हिंद। जय भारत।